आज मार्गशीर्ष अमावस्या है। ये दिन बहुत ही खास है क्योंकि मार्गशीर्ष का महीना सबसे पवित्र महीना होता है और इस दिन की अमावस्या सबसे विशेष होती है। आज आपसे मार्गशीर्ष अमावस्या की बहुत सारी बातें करूंगी, आपकी ज़िंदगी बदलने वाली जानकारी भी दूंगी। आज आपको अमावस्या की रात किए जाने वाले एक दो नहीं बल्कि पूरे सात अचूक उपाय बताऊंगी। आज की रात काल सर्प दोष दूर हो सकता है। आपको काल सर्प दोष को दूर करने वाली साधना भी सिखाऊंगी और आज ही आपको मार्गशीर्ष अमावस्या से जुड़े बेहद खास उपाय बताऊंगी। मार्गशीर्ष अमावस्या से जुड़ी मान्यताओं के बारे में भी बताऊंगी। आज के पहले महा उपाय की बात करते हैं। क्या घर की परेशानी, आपके घर में जो भी परेशानी है ये खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही है, तो आप ऐसे में क्या कीजिएगा? आपको कुछ ना कुछ तो ऐसा लगता है लाइफ में लगा ही रहता है। एक कांच के ग्लास में पानी, उसमें नमक मिलाकर घर के साउथ वेस्ट कोने में रख दीजिए और फिर इसको आप एक बल्ब के पीछे, मतलब इसके पीछे आप एक रेड कलर का बल्ब लगा दीजिए। जब भी ये पानी सूख जाए या जब भी पूरा ये ग्लास का पानी इवेपोरेट हो जाए तो फिर फिर से इसको साफ़ करके वापस से साफ़ पानी और नमक मिलाकर रख दीजिए। ऐसा करने पर आपको आराम होगा। अमावस्या की रात को जब आसमान में चंद्रमा नहीं होता है और चारों ओर घना अंधेरा होता है, तब कुछ अचूक उपाय अगर आप करेंगे तो आपको रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। आपको अमावस की रात कौन से उपाय करने चाहिए अब ये जानते हैं। अगर आपकी किस्मत में पैसा नहीं आ पा रहा है तो आप अमावस्या की रात एक पानी वाला नारियल लीजिए और पांच बराबर टुकड़े कर लीजिए। इन टुकड़ों को शिवजी की किसी तस्वीर के सामने शाम के समय रख दीजिए। अपने घर में नहीं करना है, मंदिर में, और अपनी समस्या शिवजी को बताइए। ध्यान रहे, इस उपाय से किसी का बुरा करने का बिल्कुल नहीं सोचें। और रात के समय नारियल को खिड़की पर रख दें। सुबह उठते ही नारियल को घर से दूर कहीं रखाएं, आपको पैसे की दिक्कत से छुटकारा मिलेगा। किसी कुएं में अगर आप हर अमावस्या को एक चम्मच दूध डालते रहेंगे तो इससे आपके जीवन में कभी भी दुख खत्म होने लग जाते हैं, प्रॉब्लम खत्म होने लग जाती है। और महीने की शुरुआत में आप एक लाल धागा अपने गले में पहन लें। ध्यान रहे, इसमें कोई भी ताबीज़ ना हो। इस धागे को महीने भर गले में रखें और अमावस्या की रात के समय किसी सुनसान जगह पर एक गड्ढा खोदकर दबाएं। आपकी सारी परेशानी दूर होने लगेगी। ऐसा हर महीने की अमावस्या को करें। अमावस्या की रात को अगर आप ब्लैक डॉग को एक ड्रॉप तेल लगाकर रोटी खिलाते हैं और वो डॉग वो रोटी खा लेता है तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स, बहुत सारे दुश्मन उसी समय शांत होना शुरू हो जाते हैं। आपके खिलाफ हो रही कोई भी साजिश कमज़ोर होगी।
आप अगर काफ़ी दिनों से बेरोजगार हैं तो अमावस्या की रात को एक उपाय कीजिए। आप एक नींबू को सुबह घर के मंदिर में साफ करके रख दें, फिर इसके बाद इसको सात बार अपने सर से उतार कर चार बराबर पार्ट्स में काट लें और रात के समय जाकर किसी भी साइड में या चौराहे पर या किसी भी चार दिशाओं में किसी भी खाली एरिया में जाकर रखाइए, आपकी बेरोजगारी दूर होगी। अमावस्या के दिन आप मछलियों को आटे की गोलियां ज़रूर खिलाइए, इससे आपके कष्ट खत्म होने लगेंगे। अमावस्या की रात को बहती नदी के पानी में पांच लाल फूल और पांच जलते हुए दिए उसके पास छोड़ने से धन लाभ होता है। प्लीज़ नदी को खराब नहीं कीजिएगा। अगर आप अमावस्या की रात को मंदिर बंद करने से पहले एक घी का दिया जलाएं और पांच अगरबत्ती जलाएं, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। मैंने आपको अक्सर ये बताया है कि अमावस्या की रात इतनी शक्तिशाली होती है कि इस रात को काल सर्प दोष जैसे की भी उपाय किए जाते हैं और इस रात किए गए उपाय कभी खाली नहीं जाते। तो आइए आपको काल सर्प दोष से मुक्ति पाने के उपाय बताती हूँ। अमावस्या की रात ठीक 10 बजे नहाने के बाद पीले रंग के कपड़े पहने। इसके बाद अपने बैठक के लिए एक ऊन या कुश का आसन ले और उसे बिछा ले। अब अपना मुख उत्तर दिशा की ओर करके इस आसन पर बैठ जाएं। बैठने के बाद अपने सामने एक चौकी रख लें। अब इस चौकी पर केसर से एक स्वास्तिक का चिन्ह बना लें या फिर ओम बना लें। इसके बाद एक महालक्ष्मी का यंत्र लें और इस स्वास्तिक या ओम को स्थापित कर दें। अब एक दिव्य शंख लें और इस थाली में रख लीजिए। शंख को थाली में रखने के बाद थाली को यंत्र के सामने रख दीजिए। इसके बाद थोड़ा सा कच्चा चावल लें और इसे केसर से रंग दें। केसर में चावलों को रंगने के बाद चावलों को शंख के अंदर भर दें। अब एक मिट्टी का दीपक लें और इसमें शुद्ध घी और बाती डालकर इसे जला लें। दीपक को जलाने के बाद इसे भी चौकी के सामने रख दें। दीपक जागने के बाद, जलाने के बाद एक कमल गट्टे की माला लें और इस माला से एक मंत्र बता रहे हैं, इसकी ग्यारह माला का जाप करें। मंत्र है सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी मंत्र पुते सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। इस मंत्र की ग्यारह माला का जाप पूरा करने के बाद पूजा में जिस भी सामग्री का हमने इस्तेमाल किया है उसे इकट्ठा कर कर किसी भी पानी के आसपास बॉडी में छोड़ दे। प्लीज़ नदी को ख़राब ना करें, पानी में कुछ नहीं बहाएं। अमावस्या की रात को इस उपाय को करने से आपको काल सर्प दोष से और आपके जीवन के सभी कष्टों से मुक्ति मिलेगी। और आप इस उपाय को करने के बाद अपने जीवन में अचानक ऐसी स्थितियां बन जाएंगी जिससे आपको धन की प्राप्ति होगी। आइए बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या है सवाल, ध्यान से सुनिए। क्या बच्चे को बार बार नज़र लग जाती है? आपको चाहिए कि आप उसके गले में, बच्चे के गले में आप रीठे की एक छोटे से फ्रूट को, रीठे को काले धागे में डालकर बच्चे के गले में आप पहना दीजिए।
आज मार्गशीर्ष अमावस्या है। इस दिन को आप बहुत खास तरीके से यूज कर सकते हैं, सेलिब्रेट कर सकते हैं। आपको कुछ खास उपाय करने हैं, वो कौन से उपाय हैं चलिए अब आपको बताती हूँ। शनि की साढ़े साती या शनि की ढैया चल रही हो तो शनि अमावस्या के दिन शनि की विशेष आराधना करनी चाहिए। इस दिन शनि के बीज मंत्र और साथ-साथ आपको शनि की वस्तुओं का दान करना चाहिए। विशेषकर दान में लोहा, उड़द की दाल, तेल, पुराने वस्त्रों का दान और तली हुई वस्तुओं का दान जैसे समोसा, कचौड़ी का दान निर्धनों को करना चाहिए। शनि की शांति के लिए शनि स्तोत्रराज, शनि स्तोत्र और शनि अष्टक का पाठ करिए। जिन जातकों को या जिन लोगों को कड़ी मेहनत के बाद भी अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते, उन्हें हर शनिवार को तेल की मालिश करनी चाहिए। इससे स्वास्थ्य का लाभ भी होता है और रुके हुए काम भी बनते हैं। इस दिन हनुमान जी की बजरंग बाण का पाठ करना, हनुमान चालीसा, संकट मोचन के नित्य पाठ से भी शनि प्रसन्न होते हैं। प्राचीन कथाओं के मुताबिक रावण ने शनि को अपने दरबार में उल्टा लटका कर रखा था। लंका दहन के दौरान हनुमान जी ने ही शनि के बंधन तोड़े और उन्हें रावण की कैद से आज़ाद कराया। तब शनिदेव ने वरदान दिया था कि हे हनुमान, भक्तों को कभी भी मैं कष्ट नहीं दूंगा, उन्हें साढ़े साती के समय में भी कष्ट नहीं देंगे। इसीलिए माना जाता है कि हनुमान भक्तों को शनि परेशान नहीं करते हैं। इसीलिए शनि अमावस्या के दिन हनुमान जी की आराधना का विशेष महत्व है। आइए जानते हैं आज का तीसरा महा उपाय। क्या शादी या कारोबार में बाधा आ रही है? ऐसे में सरसों के तेल में सिके गेहूं के आटे और पुराने गुड़ से तैयार सात पुए कर लें। सात मदार यानी कि आग के फूल, थोड़ा सा सिंदूर और आटे में तैयार किया गया आप एक दिया तैयार कर लीजिए। इसमें सरसों का तेल और बाती डालकर और एक पत्थर, आरंडी के पत्थर पर ये सारा सामान सैटरडे की रात को किसी भी पेड़ के नीचे रखाइए। आप इसको रखाएं और कहें, हे मेरे बैड लक, मेरे दुर्भाग्य, मैं तुम्हें यहीं छोड़ के जा रहा हूँ, कृपा करके मेरा पीछा नहीं करना। ऐसे करिए, आपको फायदा होगा, लेकिन जब रख दें उसके बाद पीछे मुड़ के नहीं देखिएगा। अब बात करते हैं मार्गशीर्ष अमावस्या की। जी हाँ, मार्गशीर्ष अमावस्या पर आपको कुछ अचूक उपाय करने हैं। वो कौन से उपाय हैं, क्या है और कैसे करना है, ये जानने का वक्त आ गया है। पहले नहा लीजिए, इसके बाद काले पत्थर से बनी शनिदेव की प्रतिमा के सामने शनि मंत्र का जाप कीजिए। शनि मंत्र है ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का जाप कम से कम 108 बार करें। मंत्र जाप के समय शनिदेव को तेल अर्पित करते रहना चाहिए। इसके बाद तेल के दीपक से आरती करें और सुख समृद्धि की कामना करें। दान पुण्य भी करें। अगर काली गाय का दान करने की क्षमता नहीं है तो काली गाय के लिए चारा दान करें। किसी गौशाला में जाकर काली गाय के महीने या साल भर का चारे के लिए भी धन दिया जा सकता है। इस तरह कोई भी काला वस्त्र, अगर कंबल हो तो बहुत अच्छा, सर्दी का मौसम है, काली उड़द की दाल, काले तिल, काले चमड़े का जूता या चप्पल, नमक, सरसों का तेल या अनाज का दान भी किया जा सकता है। ध्यान रहे कि लोहे के बर्तन में चावल भरकर दान करें। ध्यान रहे कि शनि का दान शनिवार की शाम को श्रेष्ठ माना जाता है।
ये भी ध्यान रखें कि किसी ज़रूरतमंद को ही दान दें। इसके अलावा सरसों का तेल, फूल और तेल से बने पकवानों का भी दान किया जा सकता है। आइए बात करते हैं आज के चौथे महा उपाय की। क्या है सवाल, ध्यान से सुनिए। क्या बनता काम बार बार बिगड़ जाता है? हर मंगलवार को हनुमान जी के चरणों में वंदना करें, मीठी बूंदी चढ़ाकर उसी प्रसाद को मंदिर के बाहर जरूरतमंदों में बांट दें। मार्गशीर्ष अमावस्या बहुत खास होती है। इस दिन के बारे में श्री कृष्ण ने भी बताया है। आइए इस दिन की खास जानकारी आपको दे देती हूँ। महीनों में मार्गशीर्ष और दिनों में मार्गशीर्ष अमावस्या सबसे बड़ा है। देखिए, मार्गशीर्ष अमावस्या के दिन ग्रह अपने पूरे प्रभाव में रहते हैं, इसीलिए इनके नियमित दान किए जाएं तो प्रसन्न होकर संकट दूर करते हैं। नवग्रहों की शांति के लिए मार्गशीर्ष अमावस्या के दिन अपने पूजा स्थान में बैठकर नवग्रह स्तोत्र का 21 बार पाठ करें। ये उपाय किसी नदी या तालाब के किनारे किया जाए तो ज़्यादा फल देता है। मार्गशीर्ष अमावस्या के दिन नवग्रह का आप पेंडेंट या अंगूठी पहने, इससे कोई भी दूषित ग्रह हो तो शुभ नतीजे देने लगता है। इस दिन विष्णु सहस्त्र नाम का भी जाप करें। कुंडली में कितना भी खराब योग हो वो दूर हो जाता है। मार्गशीर्ष अमावस्या के दिन पीपल के नीचे बैठकर विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, कर्ज मुक्ति होती है। जल्दी शादी के लिए भी ये उपाय किया जा सकता है। संकट लगातार जीवन में बने हुए हैं और बीमारियों पर खर्च ज्यादा हो रहा हो तो मार्गशीर्ष अमावस्या के लिए शिवलिंग पर शहद से अभिषेक करें। कुंडली में पितृदोष या काल सर्प दोष हो तो राहु या केतु की परेशानी हो, मार्गशीर्ष अमावस्या की शाम को हनुमान मंदिर में आटे के ग्यारह दीपक बनाकर जलाएं। किसी मंदिर या किसी गरीब के घर जाकर दीपक जलाने से शनि ग्रह की जुड़ी पीड़ा दूर होती है। देखिए, मार्गशीर्ष अमावस्या की रात को सुंदरकांड का पाठ करने की सारी बाधाएं समाप्त हो जाती हैं। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। अमावस्या के दिन जिन लोगों के काम नहीं बनते हैं, जिनके कामों में ग्रोथ नहीं होती है, अगर वो ब्लाइंड लोगों की सेवा करें, ब्लाइंड लोगों को खाना खिलाएं। अमावस्या मतलब अंधेरे की रात और ब्लाइंड मतलब जिनकी वैसे ही विजन नहीं है, तो जब आप अमावस्या के दिन ब्लाइंड लोगों को खाना खिलाते हैं तो आपकी ज़िंदगी के सारे रास्ते खुलते चले जाते हैं। फेसबुक पर हमारी एक व्यूअर सुनीता ने अपनी प्रॉब्लम हमसे शेयर की है। उनके फादर को ड्रिंकिंग हैबिट्स है जिससे वो बहुत परेशान हैं। उपाय जानना चाहती हैं। अपने फादर को काउंसलिंग पर ले जाना, डॉक्टर से मिलवाकर डॉक्टर को समझाकर अपने फादर को डरा देना, रेगुलर टेस्ट कराना इंसान को डरा कर रखता है। उसके अलावा भैरव मंदिर में जाकर आप जाप करें और हो सके तो वहाँ पे डॉग्स को दूध पिलाएं। वहीं पर शराब की बोतल को पास में किसी पेड़ वेड़ के पास में तोड़कर छोड़ाएं या डस्टबिन में डालाएं, खोलकर नाली में डाल दीजिए भैरव मंदिर में, तो भी इससे बहुत आराम मिलता है। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल को अच्छा करते हैं। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात।
मेष राशि के लोग, आप लोग ज़्यादा पैसे खर्च ना करें, कल के दिन ध्यान दें। लक साथ दे रहा है आपका 55%। वृषभ राशि वाले लोग, अपने ईष्ट को याद कीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। मिथुन राशि वाले लोग, चाय ज़्यादा ना पिए, चाय को अवॉइड करें। लक साथ दे रहा है आपका 58%। कर्क राशि वाले लोग, बहन से झगड़ा ना करें आप, किस्मत साथ दे रही है आपका 52%। सिंह राशि वाले लोग, खाने में सोयाबीन ज़रूर लीजिए, लक साथ दे रहा है आपका 65%। कन्या राशि वाले लोग, शिवजी का नाम लीजिए, सब काम बनेंगे, भाग्य साथ दे रहा है आपका 73%। तुला राशि वाले लोग, खाने के बाद सौंफ ज़रूर लीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। वृश्चिक राशि वाले लोग, माँ दुर्गा को लाल फूल चढ़ाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 77%। धनु राशि के लोग, मंदिर में श्रृंगार का सामान दीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। और मकर राशि वाले लोग, गमले में पानी जमा ना होने दीजिए, लक साथ दे रहा है आपका 57%। कुंभ राशि वाले लोग, अपने पेट का खास ख्याल रखिए आप, भाग्य साथ दे रहा है आपका 53%। और मीन राशि वाले लोग, हल्का नाश्ता कीजिए आप, लक साथ दे रहा है आपका 51%। अभी आपसे और बात करेंगे, लेकिन पहले ठंड से जुड़ी खास ब्यूटी टिप।
हम बताएंगे कि कैसे आप अपने रेड लिपस्टिक को लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो जो भी आपका लिप शेप है इस पर आपको हल्का सा फाउंडेशन लगाना है। इस तरह से फाउंडेशन सेट हो जाए उसके बाद आपने लूज पाउडर लेके हल्का हल्का सा लिप्स के ऊपर मैटिंग करना है। तो एक बिल्कुल क्लीन स्पॉन्ज के साथ जिस पे कुछ भी नहीं लगा आपने हल्का हल्का रिमूव कर देना है, क्योंकि उसी कलर की होनी चाहिए जिस कलर का आपका लिप का शेड है जो आप लिपस्टिक लगाने वाले हैं। इसके लिए सबसे पहले बीच में you need to draw a V shape. Line है हमेशा बाहर की तरफ जाती है और जो ये लोअर लिप की लाइन है, अगर आपको प्रॉब्लम है कई बार तो पहले सेंटर के अंदर एक हल्की सी ड्रॉ कर सकते हैं आप इस तरह से लाइन, ताकि आपको सेंटर की तरफ लाना ईजी हो जाए। उसके बाद अगर आपको लिप को लॉन्ग लास्टिंग करना है तो इसी लिप लाइनर के साथ you can do a little touch up. Transfer resist lipsticks जो कि बहुत ईजी हैं, लिपर होती हैं वो भी बहुत ईजीली, अगर आप पहली बार लगा रहे हैं तो I would suggest go for a transfer resist pencil lipstick. इसके लिए बहुत ईजी रहता है ड्रॉ करना। और कि आप अंदर के लिप्स में भी प्रॉपरली फिलिंग कर रहे हैं, कॉर्नर्स पे आप प्रॉपर ओ बोल रहे हैं, ओ बोलते ही आपके कॉर्नर्स बाहर आ जाते हैं, आप कॉर्नर्स में फिलिंग कर रहे हैं एंड then you smile.
एक बार आपने ये प्रॉपर लिपर का कोट कर दिया, इसके बाद you need a tissue paper. Tissue paper को इस तरह से आपने फोर फोल्ड करना है और लिप्स के सेंटर में आपको प्लेस करके प्रेस करना है। मेक श्योर प्रॉपर लिपस्टिक इस तरह से आ जानी चाहिए आपके टिश्यू पेपर पे। ब्लॉचिंग पेपर या आप टिश्यू पेपर टेस्ट लेते हैं, ये बहुत ज़रूरी रहता है रेड लिपर को ट्रांसफर रिस्ट बनाने के लिए एंड एज वेल एज इसको लॉन्ग लास्टिंगली आपके फेस की स्किन के साथ मर्ज रहने देने के लिए। आप भी बनाएं, आप भी फ्लॉन्ट करें और इस फेस्टिव सीजन में बिल्कुल चमकते रहें with your beautiful red lips.
चलिए एक इंटरेस्टिंग बात आपके साथ शेयर करते हैं।
हम आपको बता रहे हैं कि अगर आप सिल्क के सूट पहनती हैं तो आपके पास क्या कुछ ऑप्शंस होंगे। वेडिंग सीजन आ गया है और ऐसे में बहुत सारे ऑप्शंस आप चाहती होंगी कि एक बहुत ही खूबसूरत और नया लुक आप कैरी करें, और इसके लिए बहुत सारे ऑप्शंस मैं आपको बताने जा रही हूँ। बहुत सारे अलग-अलग तरह के सूट्स भी आपको बताने जा रही हूँ। क्या कुछ इनकी खासियत है, किस तरह से आप इनमें कलर चूज़ कर सकते हैं, इस पर बात करने के लिए मेरे, मेरे साथ हैं मंजूषा सिल्क से Divya Sinha ji. Divya ji, welcome to India News. से शुरुआत करें, किस तरह, कौन सा फैब्रिक है ये और किस तरह से इस पर वर्क किया गया है?
ये है बनारस का सूट जो कि बहुत ही फाइन वर्क इस पर किया हुआ है, थ्रेड वर्क है, वोवन है और ये पार्टी वेयर सूट है। इसके भी बहुत अच्छे और अट्रैक्टिव कलर्स, ब्राइट कलर्स आते हैं। ये भी आप इसे पार्टी वेयर है, कैजुअल है, हर तरह से इसको आप वेयर कर सकते हैं। हर आ, मतलब ऑप्शंस बहुत है इसमें भी। ये है भागलपुर भागलपुरी सिल्क सूट और ये भागलपुर में ही बनता है। ये अलग जैसे कि कई प्रकार के सिल्क भागलपुर में बनते हैं, उसमें तसर है, आपको घीचा सिल्क है और वैसे एरी सिल्क है, तो वही वैसे ही ये भी एक प्रकार का सिल्क है जो कि भागलपुर में ही बनता है। जॉर्जेट में, ये जॉर्जेट पे वर्क किया हुआ ये सूट है। ये ख़ास इसमें आपको मिरर वर्क भी है और ये आ, आरी वर्क भी है। तो ये इस तरह के सूट्स भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। है आपको गोटापत्ती वर्क जो कि सभी जानते हैं, लेकिन इसके साथ आजकल ये बनारसी दुपट्टा आ, आ रहा है, तो ये भी एक वेडिंग, एक आपको पार्टी वेयर लुक दे देता है। तो इसके भी कई ब्राइट कलर्स हैं। इसमें देखिए गोटे से वर्क किया हुआ है, देखिए छोटे-छोटे स्टोन्स भी लगे हुए हैं।
जी।
तो ये लाइट और ब्राइट दोनों ही कलर्स में बहुत अच्छा कॉम इस, इसके आते वैरायटीज़ हैं और कलर्स आते हैं। इसके और भी कई ऑप्शंस हैं, आपको हर रेट प्राइस में मिल जाएगा ये आपको।
में मिल जाएगा बिल्कुल।
ये है महेश्वरी सिल्क। महेश्वरी सिल्क में साड़ियाँ तो सभी जानते हैं, लेकिन इसके सूट भी आते हैं जो कि इसके कलर्स बहुत प्यारे आते हैं, बहुत ब्राइट कलर्स में ये आते हैं। तो इस तरह से ये एक बड़ा स्मार्ट सा लुक देता है।
सीज़न के लिए बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास हैं। अगर आप साड़ी से हटके एक सिल्क ही कैरी करना चाहते हैं जिसमें सूट्स के लिए आप ऑप्शंस देख रहे हैं तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप कोई भी एक ब्राइट या फिर कॉम्बिनेशन कलर यानी लाइट और ब्राइट का एक कोई भी कॉम्बिनेशन चूज़ कीजिए और देखिए कि आप उस एथनिक लुक में कितनी खूबसूरत लगती हैं।
देर नहीं करते हैं, जानेंगे आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। तो सवाल ये है कि क्या चिंता आपको जीने नहीं देती? टेंशन में लगातार परेशान रहते हैं। एक लोटे या जग में पानी लेकर उसके अंदर चार लाल मिर्च के बीज डाल दीजिए। अपने ऊपर से सात बार उतार कर इसको घर के बाहर सड़क पर फेंक दीजिए, आराम मिलेगा।